दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ yono app में रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है और yono app का यूज़र नेम कैसे बनाया जाता है और yono app का पासवर्ड कैसे बनाया जाता है और योनो एसबीआई ऐप का एम पिन कैसे सेट किया जाता है और कैसे फर्स्ट टाइम लॉगिन किया जाता है। इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं। इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए जान लेते हैं कि कैसे योनो एसबीआई में रजिस्ट्रेशन करना है।
सबसे पहले प्ले स्टोर ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है योनो एसबीआई। टाइप करने के बाद आप इसे इंस्टॉल कर लेंगे इस एप्लीकेशन को। जैसे ही इंस्टॉल हो जाए तो इसे आप ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। इसके बाद यहाँ पे आप लोकेशन का परमिशन दे दीजिएगा। परमिशन देने के बाद दो ऑप्शन यहाँ पे आपके सामने में खुलते हैं। तो पहले नंबर पे आप क्लिक कीजिएगा एग्जिस्टिंग एसबीआई कस्टमर। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। तो अलाउ पे क्लिक कर देंगे। अलाउ पे क्लिक करने के बाद जो आपके खाते में, जो आपके अकाउंट में मोबाइल नंबर लिंक है उसको आप सेलेक्ट कीजिएगा। सिम नंबर टू पे मेरा जो है मोबाइल नंबर लिंक है खाते में, तो यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे सिम नंबर टू। इसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद अलाउ पे हम क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद आपके सिम को वेरिफिकेशन किया जाएगा, तो आपके मोबाइल नंबर पे रिचार्ज होना चाहिए अनलिमिटेड पैक वाला। इसके बाद यह पेज आएगा तो यहाँ पे आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखते हैं। तो पहला नंबर पे आपको क्लिक करना है register for YONO with my ATM card. तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आप ऑनलाइन ही योनो एसबीआई में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अगर आप नीचे वाले सेलेक्ट करेंगे रजिस्टर विथ अकाउंट डिटेल्स तो आपको बैंक या ब्रांच भी जाना पड़ सकता है। तो चलिए register for YONO with my ATM card पे हम क्लिक कर देते हैं और क्लिक करने के बाद आपके सामने में एक नया पेज खुलेगा। तो नया पेज खुलने के बाद यहाँ पे आपको जो है अकाउंट नंबर आपको देना होगा। अकाउंट नंबर देने के बाद जो आपके खाते में डेट ऑफ बर्थ है वही आपको डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आपको इंटर कर देना है कैलेंडर पे क्लिक करके। अपना अकाउंट नंबर और अपना डेट ऑफ बर्थ देने के बाद आप नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही आप नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करते हैं तो आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा जो कि बैंक के तरफ से आएगा। ओटीपी देने के बाद आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद आपके सामने में नया पेज खुलेगा, सेलेक्ट ट्रांजैक्शन राइट। तो यहाँ पे आपको व्यू भी नहीं रखना है, लिमिट भी नहीं रखना है, सिर्फ आपको फुल रखना है। तो चलिए हम यहाँ पे फुल पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे एटीएम कार्ड का डिटेल्स यहाँ पे आपको इंटर करना है। एटीएम कार्ड का लास्ट का सिक्स डिजिट यहाँ पे आपको इंटर करना है। इंटर करने के बाद आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे और जब आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे तो आपको पूछा जाएगा आपके एटीएम का पिन। तो यहाँ पे अपना एटीएम का पिन भी यहाँ पे देना होगा। एटीएम का पिन देने के बाद आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे।
ऐसा करने के बाद यहाँ पे आपको यूजर नेम पासवर्ड बनाना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे आपको यूजर नेम रखना है। यूजर नेम में आप अपना नाम भी रख सकते हैं, उसके आगे पीछे कोई डिजिट भी दे सकते हैं। इसके बाद पासवर्ड में आपको आठ करेक्टर से लेके बीस करेक्टर तक आप पासवर्ड बना सकते हैं। पासवर्ड में आप क्या यूज करेंगे, आप कोई कैपिटल लेटर यूज करेंगे, उसके बाद स्मॉल लेटर यूज करेंगे और डिजिट भी यूज करेंगे और कोई न्यूमेरिकल भी यूज करेंगे। एग्जाम्पल के लिए हम आपको स्क्रीन में दिखा रहे हैं, इस तरह का आप फॉर्मेट के द्वारा आप पासवर्ड बना सकते हैं। तो यहाँ पे यूजर नेम देने के बाद इंटर पासवर्ड पे आप जो भी पासवर्ड रखना चाहते हैं वो पासवर्ड देने के बाद फिर से कंफर्मेशन के लिए आप दोबारा री इंटर पासवर्ड में देंगे। यूजर नेम पासवर्ड बनाने के बाद नीचे में एक बटन है कंफर्म, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। यह आपका नेट बैंकिंग का भी यूजर नेम पासवर्ड हो गया। इसके बाद यहाँ पे आपको एम पिन सेट करना है ताकि बार बार यूजर नेम पासवर्ड देके लॉगिन ना करना पड़े, इसीलिए सेट एम पिन पे आपको क्लिक कर देना है और इस पेज को थोड़ा सा ऊपर करेंगे और टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे सिक्स डिजिट का आपको एम पिन क्रिएट करना पड़ता है। तो आपके मन में जो भी सिक्स डिजिट का अंक हो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं।
और
देने के बाद फिर से कंफर्मेशन के लिए आप नीचे में वही एम पिन देंगे जो आप सेट न्यू एम पिन में दे रहे हैं। इसके बाद नेक्स्ट बटन पे आपको क्लिक कर देना है।
इसके
बैंक की तरफ से आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, ओटीपी इंटर कर देंगे। इसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं you successfully register, तो आप योनो एसबीआई में रजिस्टर हो चुके हैं। तो यहाँ पे लॉगिन वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आप एम पिन इंटर कर देंगे और एम पिन इंटर करने के बाद आपका यहाँ पे देख सकते हैं योनो एसबीआई का होम पेज खुल जाएगा। तो यहीं से आप बैलेंस चेक कर सकते हैं, एफडी बना सकते हैं, मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, आप मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, यूपीआई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मेरे चैनल पे सारा वीडियो उपलब्ध है, उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके आप देख सकते हैं। दोस्तों जिस उद्देश्य से आप इस वीडियो पे क्लिक किए हैं, अगर पूरा इन्फॉर्मेशन आपको मिला है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि हमको मोटिवेशन मिलता है।